बिल्कुल आ, आ, सर मेरे साथ Imran Pratapgarhi हैं जिन्होंने शायद कांग्रेस नेतृत्व के बाद सबसे ज्यादा सभाएं की स्टार स्टार प्रचारक के तौर पर, लेकिन जो exit poll आए हैं इमरान, निराशा है, मायूसी?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। हम जानते हैं कि हारी हुई बाजी को जीतने के लिए एक आखिरी हथकंडा अपना रही है भारतीय जनता पार्टी की सरकार। जमीन पर मैं तकरीबन पंद्रह राज्यों में चुनाव प्रचार में गया हूं। इंडिया गठबंधन को लेकर के जनता में जो उत्साह था उसका अंदाजा कोई भी exit poll नहीं लगा सकता, क्योंकि इस बार मतदाताओं ने इतनी साइलेंट वोटिंग की है कि वो किसी किसी से बोल नहीं रहे थे कि हम वोट देने जा रहे हैं। जो भाजपा का वोटर था वो ना बोल रहा था।
कल जो खड़गे जी ने दावा किया दो सौ पंचानवे सीटों का, वो किस वोटर ने आपको बता दिया खड़गे जी को कि दो सौ पंचानवे?
वो वो हमारे वो हमारा ग्राउंड का वो हमारा ग्राउंड का exit poll है और निष्पक्ष निष्पक्ष तरीके से हमने एक एक सीट का मंथन किया है, हमने रीजनल पार्टीज के नेताओं के साथ बैठ के मंथन किया है और उसके बाद हमें पता था कि exit poll में नरेंद्र मोदी जी यही सारे प्रयास करवाएंगे, वो तीस कैमरे के साथ तपस्या करेंगे और उसके बाद एक, बाद एक exit poll निकल करके आएगा जो बताएगा कि तीन सौ के पार, साढ़े तीन सौ के पार। मैं तो दोपहर में सोच रहा था कि अब तक मतलब साढ़े तीन सौ के पार क्यों नहीं, चार सौ के पार क्यों नहीं पहुंचाया, शाम होते होते वो भी कर दिया कुछ exit poll के लोगों ने। लेकिन मेरा मानना है कि हम बहुत आसानी से इस चुनाव को जीतेंगे। दो सौ पंचानबे का जो आंकड़ा है वो सटीक है, वो हमारा बहुत ग्राउंड का रिपोर्ट है और आप देखिएगा कि हमारा एक एक प्रत्याशी अंत तक डटा रहेगा। आज राहुल जी प्रत्याशियों से बात भी कर रहे हैं।
आज आप exit poll पर सवाल खड़े कर रहे हैं और अगर चार जून को सही नतीजे आए तो क्या उस दिन ईवीएम पे सवाल खड़े करेंगे?
नहीं, हम देखिए, सवाल जो जनता का मन है हमने उसको महसूस किया है। तमाम ऐसे राज्यों में जहां आ, इतनी ज्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी को exit poll दिखा रहा है, वहां संभव ही नहीं है। ऐसी ढेर सारी गलतियां हैं जिनको आप exit poll में साथ एकदम सामने देख रहे हैं कि ये भाजपा को जानबूझ करके इतना बड़ा मैंडेट देने की कोशिश की जा रही है ताकि मतगणना में रिगिंग की जा सके या मतगणना में कोई बदमाशी की जा सके। तो हम इसीलिए आज राहुल जी तमाम प्रत्याशियों से बात कर रहे हैं, बाकी रीजनल पार्टी के नेता भी हमारे वो सब अपने प्रत्याशियों से कह रहे हैं कि अंत तक डटे रहिए, इस चुनाव को अंत तक लड़के जीता जाएगा। जिस मीडिया ने पिछले दो ढाई महीने में इंडिया गठबंधन को इंडी कहा हो, उनके नेताओं के बारे में गलत प्रचार किया हो, गलत बातें झूठ फैलाया हो, नरेंद्र मोदी जी के एक एक बयान का महिमा मंडन किया हो, वो इंडिया गठबंधन को जीतता हुआ कैसे दिखा सकती है? संभव ही नहीं है। हमें ये बात पता थी, इसलिए हम अपना exit poll लेकर के आए हैं। हम दो सौ पंचानवे सीट जीत रहे हैं, हमारे समर्थक, हमारे प्रशंसक सब आश्वस्त रहे, इंडिया गठबंधन चुनाव जीतेगा।
चलिए, तो वोटिंग खत्म हो गई है, प्रचार खत्म हो चुका है, लेकिन दावे अभी भी जारी हैं क्योंकि काउंटिंग बची हुई है। कांग्रेस को भरोसा है कि exit poll के विपरीत नतीजे आएंगे और बहुमत इंडिया गठबंधन को मिलेगा। क्या ऐसा होगा? जाहिर सी बात है, चार जून को ही तस्वीर साफ हो पाएगी। कैमरा पर्सन प्रवीण दीक्षित के साथ जैनेन्द्र, ABP NEWS, दिल्ली।